नमस्कार, इंडिया फर्स्ट के एस्ट्रोलॉजी फर्स्ट में आपका स्वागत करते हैं। आज हम बात करते हैं मुहूर्तों की। मुहूर्त, महामुहूर्त, वर्ष में पड़ने वाला एक महामुहूर्त, खरीदारी का महामुहूर्त, जिसे Dhanteras बोलते हैं। और Dhanteras के पहले भी अगर पुष्य नक्षत्र आ जाए तो और भी अच्छा। तो देखा जाए तो खरीदारी के महामुहूर्तों में इस बार जो है तो अगर Dhanteras की स्थिति रविवार को चूंकि दीपावली है और शनिवार को नरक चतुर्दशी, नरक चतुर्दशी रूप चतुर्दशी के नाम से भी जानी जाती है। रूप चतुर्दशी को रूप संभालना चाहिए, अपने शरीर की सफाई का दिन, अर्थात आप अपने शरीर का रूप निखार सकते हैं, इसको रूप चतुर्दशी बोलते हैं। इसी प्रकार उसके एक शुक्रवार के दिन जो पड़ रही है वो है धन त्रयोदशी, अर्थात खरीदारी का वर्ष का सबसे बड़ा महामुहूर्त। ऐसा माना गया है कि जब हम महामुहूर्त में कोई खरीदारी करते हैं तो वो जो तो अक्षुण्ण होती है, कभी क्षीण नहीं होती है। माना जाए तो इस बार भी खरीदारी का ये महामुहूर्त के पहले भी सोमवार को और मंगलवार को पुष्य, सोम पुष्य और मंगल पुष्य का योग बन रहा है। तो सोम पुष्य जहां चांदी इत्यादि सफेद वस्तुओं के साथ में आप जो है तो अन्य प्रकार की घरेलू वस्तुएं खरीद सकते हैं, वहीं मंगलवार को मंगल पुष्य का योग रहेगा जिसमें आप सोना, लाल वस्तुएं, भूमि इत्यादि से संबंधित जो है तो आप खरीदारी कर सकते हैं। ऐसे में देखा जाए तो शुभ मुहूर्त के पहले अनेक मुहूर्त बन रहे हैं और इस बार माता लक्ष्मी आपके घर आंगन में स्वयं अपने निजी वाहन हाथी पर सवार होकर के आ रही हैं और उपवाहन उनका उल्लू है। तो प्रदोष काल में, चूंकि इनका प्रदोष काल में प्रादुर्भाव हुआ था, तो प्रदोष काल में इनके आगमन का जो है तो प्रथम समय माना जाता है। तो प्रथम समय पर चूंकि 6 बजे से लेकर 9 बजे तक जो है तो शुभ लाभ और अमृत का चौघड़िया रहेगा, इसलिए आपको लक्ष्मी पूजन के दिन रविवार के दिन 6 बजे से लेकर 9 बजे के बीच में सुंदर जो है तो और परिपूर्ण रूप से अच्छा मुहूर्त प्राप्त हो रहा है। इस मुहूर्त में आप महालक्ष्मी जी की पूजा अपने जो है तो भक्ति और शक्ति के अनुसार करें, इससे आपको महालक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी। इसके पश्चात महानिशा काल जो तांत्रिकों के लिए होता है, उन तांत्रिकों के लिए पौने बारह बजे से महानिशा काल प्रारंभ हो जाएगा, जिसमें मंत्र सिद्धि, तंत्र सिद्धि, अनेक प्रकार की तांत्रिक क्रियाएं सिद्धि प्राप्त करने के लिए तांत्रिक लोग इस घड़ी का इंतजार करते हैं। देखा जाए तो रविवार के दिन दुकानों, प्रतिष्ठानों में तथा फैक्ट्रियों इत्यादि में जो पूजा का मुहूर्त रहेगा वो अभिजीत मुहूर्त रहेगा, अर्थात पौने बारह बजे से लेके सवा बारह बजे के बीच में। और दस बजे से वैसे दुकान जैसे ही खोलते हैं लाभ शुभ चर का चौघड़िया प्रारंभ हो जाएगा, जो कि नौ से और बारह बजे तक रहेगा। तो ऐसी स्थिति में नौ से बारह बजे तक व्यापारिक प्रतिष्ठानों में, साथ ही जो है तो जो दुकानें हैं, फर्म हैं, फैक्ट्रियां हैं इत्यादि में जो है तो पूजा कर लेनी चाहिए। घर में गृहस्थ लोगों को प्रदोष काल में शाम को छह बजे से लेकर के नौ बजे के बीच में माता लक्ष्मी का पूजन आवाहन अपनी जो है तो श्रद्धा और शक्ति के अनुसार करना चाहिए। रात्रि में जो लोग साधु संत और तांत्रिक अघोरी इत्यादि हैं जो अपनी मंत्र सिद्धि या तंत्र सिद्धि को जागृत करते हैं, उन लोगों के लिए महानिशा काल जो है तो होता है, वह जो है तो पौने बारह बजे से प्रारंभ हो जाएगा, जो कि दो बजे तक रहेगा। इस बार अमावस्या तिथि दो बजकर पांच मिनट तक ही है, अतः जो अमावस्या की रात्रि की जो स्थिति है वो दो बजकर पांच मिनट तक रहेगी। इस बार जो संयोग बन रहा है वो अमावस्या के दूसरे दिन सोमवार है और सोमवार को छूती हुई अमावस्या आ रही है, इसलिए दूसरे दिन ही सोमवती अमावस्या का योग भी बन गया है। तो सोमवती अमावस्या अखंड जो है तो रूप से अपने पति की रक्षा के लिए और अपने परिवार की सुख शांति के लिए सोमवती अमावस्या का वटवृक्ष की पूजा करके उनका जो है तो 108 बार परिभ्रमण किया जाता है। तो इससे अनेक प्रकार के कष्ट जो है तो दूर हो जाते हैं। इसी प्रकार की रोचक जानकारियों के साथ हम समय-समय पर पुनः उपस्थित होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।
खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकन दबाइए और इंडिया फर्स्ट न्यूज को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड भी करें।